हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। और आज हम लोग देखने जा रहे हैं कैसे हम मेजरमेंट करेंगे tractor trolly को, ठीक है। जो हमारा trolley जो होता है इसमें कितना मिट्टी है या sand है वो हम कैसे मेजरमेंट करेंगे वो आज हम लोग देखने जा रहे हैं, ठीक है। ये हमारा trolley है जिसका कि क्या है, हमारा लेंथ कितना है, लंबाई है कितना हमारा दस फीट है। यहाँ देख रहे होंगे आप लोग, यहाँ पे लंबाई कितना है, दस फीट है। और चौड़ाई जो है वो कितना है, छः फीट है। और इसका ऊंचाई कितना है, ऊंचाई बोले या गहराई बोले, ये जो टेलर का गहराई है, ये गहराई कितना है आपका, दो फीट है। तो अगर लेंथ दस है, ब्रीथ विड्थ जो है अपना छः है और हाइट दो फीट है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे और कैसे निकालेंगे कितना कितना इसमें जो है क्यूबिक फीट अपना sand है या इसमें मिट्टी हो सकता है, तो कितना है वो हम लोग कैसे देखेंगे। हमारा फार्मूला क्या है, लेंथ विड्थ और हाइट को क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे। और इसको गुणन करने के बाद कितना हमारा आता है, दस छक्के साठी और साठी दोना एक सौ बीस। तो एक सौ बीस क्यूबिक फीट क्या है हमारा, और फीट क्यूब बोले या क्यूबिक फीट बोले तो ये हमारा कितना आ गया, ये हमारा एक सौ बीस क्यूबिक फीट आ गया। तो ये कब होगा, जब हमारा ऐसा होगा कि दस छः और दो का होगा। अब देखिए इसी को अगर inch में हम लोग देखें तो कैसे होगा, लेंथ विड्थ और हमारा डेप्थ बोले या हाइट बोले, इसको क्या करेंगे हम बारह से मल्टीप्लाई कर देंगे। क्या क्यों हम कर देंगे, क्योंकि एक जो हमारा फीट होता है उसमें कितना होता है, बारह inch होता है, ठीक है, ठीक है। तो एक फीट में क्या है हमारा बारह inch है, इसीलिए हम लोग क्या करेंगे कि दस फीट है हमारा, ये जो हमारा कितना है ये दस फीट है, इसीलिए हम क्या करेंगे ये दस फीट है तो दस इंटू बारह कर देंगे। इसको inch में हम मैंने क्या कर दिया, कन्वर्ट कर दिया, ठीक है। विड्थ को भी छः है ये, तो इसको बारह से मल्टीप्लाई कर दिया तो ये बहत्तर inch हो गया। हाइट है हमारा दो, इसको फिर से हमने क्या कर दिया, बारह से मल्टीप्लाई कर दिया, चौबीस inch हो गया, ठीक है। तो ये तीनों क्या आ गया हमारा inch में हो गया। अब देखिए इतना ही हमारा फिर से चला आएगा एक सौ बीस, कैसे आएगा वो देखिए। इसका फार्मूला क्या है, लेंथ विड्थ और हाइट को क्या है कि हम मल्टीप्लाई कर दिए तो एक सौ बीस को बहत्तर और चौबीस से मल्टीप्लाई कर दिए तो कितना हमारा आ गया, दो जीरो सात तीन छः जीरो, इतना आया हमारा। इन, इतना क्या है हमारा, ये inch में है, तो ये inch inch और inch को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, inch क्यूब हो जाएगा। इसको क्या से डिवाइड करेंगे, सत्रह सौ अट्ठाईस से जब हम लोग डिवाइड कर देंगे, इसको भाग दे देंगे तो ये हमारा क्या आ जाएगा, कितना क्यूबिक फीट जो है हमारा बालू है या रेत है वो आ जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो ये हमारा कितना आ गया, एक सौ बीस क्यूबिक फीट कैसे आया ये पता चला। और ये सत्रह सौ अट्ठाईस कहाँ से आया है, ये जब एक सौ बीस है इसको डिवाइड करेंगे बारह से जब भाग कर देंगे तो ये क्या आ जाएगा हमारा, ये आ जाएगा एक सौ बीस को जब हम बारह से कर देंगे तो ये फिर हमारा दस आ जाएगा, बारह दाही के एक सौ बीस, ठीक है। बहत्तर को हम फिर बारह से डिवाइड कर देंगे तो बारह छः के बहत्तर छः आ जाएगा। तो इसीलिए बारह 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 को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा सत्रह सौ अट्ठाईस आता है, क्योंकि ये हमारा inch में है तो इसीलिए इसको inch में हम लोग कर दिए।
तब हमारा क्या आ गया, ये क्यूबिक फीट में इतना क्यूबिक फीट आ गया, ठीक है। अब हम लोग ये देखेंगे कि अगर ये टेलर का, अगर ये क्या था, ये trolley में क्या था हमारा दस छः और दो था तो हमने कर लिया। अगर डिफरेंट होगा तो हम लोग कैसे करेंगे। अब देखिए यहाँ पे लेंथ विड्थ और हाइट है, यहाँ पे दस फीट तीन इंची है, पाँच फीट आठ इंची है और एक फीट सात इंची है। अब इसको कैसे करेंगे वो देखिए आप लोग, दस इंटू बारह कर देंगे क्योंकि दस फीट है तो फीट को इंची में कन्वर्ट कर लेंगे और प्लस तीन कर देंगे क्योंकि तीन, तीन इंच है, तो इसीलिए दस, बारह दाई की एक सौ बीस प्लस तीन, ठीक है, एक सौ तेईस आ गया। ऐसी तरह क्या है, पाँच फीट आठ इंची है तो पाँच फीट को फिर से हम इंची में कन्वर्ट कर दिए, बारह से मल्टीप्लाई किए तो बारह से गुणन करने के बाद बा-, बारह पंचे साठी हो गया और आठ साठी आठ अड़सठी। तो ऐसे ही एक फीट सात इंची है तो एक फीट और इंच को, ये फीट को इंच में बदलने के लिए बारह से मल्टीप्लाई किया और ये सात का सात इंच रहा, ठीक है। तो ये दोनों इंच में आ गया तो बारह सात उन्नीस, उन्नीस इंच अड़सठ इंच और एक सौ तेईस इंच को जब मैंने गुना किया तो गुणन करने के बाद इतना आया। और ये जो इतना आया हमारा पंद्रह नवासी और सोलह, इसको डिवाइड क्या किससे कर दिया, सत्रह सौ अट्ठाईस से, तो ये हमारा क्या आ गया, इक्यानवे, इक्यानवे पॉइंट छियानवे क्यूबिक फीट आ गया, ठीक है। अगर इसी को हम लोगों को क्या है कि कभी कभार क्या होता है कि मीटर में भी होता है, तो मीटर में अगर हम लोग मीटर में मेजरमेंट करें तो दस मी-, अगर हम लोग देखिए चीज़ जो होता है ना, जो होता है वो एक ही होता है, बस हम लोगों को क्या है मल्टीप्लाई करना है। अगर ये फीट में है, अगर ये मीटर में हमको चाहिए, ठीक है, तो इसको क्या है कि आपको पता है कि एक, एक जो हमारा होता है, एक मीटर जो होता है उसमें क्या होता है three point two eight feet होता है, ठीक है। तो एक मीटर में तीन पॉइंट दो आठ फीट होता है, तो इसको जो है दस फीट है तो इसको आप क्या कर देंगे, दस फीट को आप क्या है मीटर में चेंज कर लीजिए। तो इसको क्या करेंगे, इसको डिवाइड करेंगे कितना से, तीन पॉइंट दो आठ से डिवाइड कर देंगे तो ये मीटर में चला आएगा। ऐसे ही जैसे आप मीटर में मेजरमेंट करें तो ये तीनों को मीटर में मेजरमेंट कर लीजिए और इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो इतना मीटर क्यूब आ जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो ये हमारा बहुत ही सिंपल मेथड है जिसे आप समझ गए कि कैसे हम लोग कोई भी, अगर ये बालू हो, मिट्टी हो या आपका एग्रीगेट जो हम बोलते हैं पत्थर हो, है ना, कुछ भी हो हमारा इसमें टेलर में, तो क्या है कि बहुत आजकल क्या होता है कि आपको कम लाएंगे और बोलेंगे क्या मैंने सौ फीट ले आया, ऐसे बोलता रहता है कि मैंने डेढ़ सौ फीट लाया। कल ही मेरे साइड पे क्या है कि वो बोल रहा था डेढ़ सौ फीट लाया हूँ, पर उसको सौ फीट और एक सौ छः सात ही पहुँच रहा था, ऐसे ही बोल रहा था, ठीक है दोस्तों। तो ये हमारा शॉर्ट मेथड हो गया जो हम लोग इसे क्या है कि पता लगा सकते हैं कि कोई भी टेलर trolley में हमारा कितना माल आया है, कितना बालू आया है, मिट्टी आया है, रेत आया है, ठीक है, वो हम लोग इसे पता लगा सकते हैं, ठीक है दोस्तों। फिर हम अगली वीडियो में आपसे मिलेंगे और आप लोगों से विनती है कि प्लीज़ क्या है कि हमारा चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। Thank you very much. फिर दूसरा वीडियो में मिलते हैं।